नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। क्या alien life मिल चुकी है? हमारे ढूँढने की कवायद तो काफी सालों से चल रही थी, पर अभी जाके एक तथ्य मिला है जिसके तहत साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि क्या वाकई में अब हमें एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हाथ लगी है और क्या alien life मिल चुकी है। खैर, आइए पहले इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये आवाज सुन सकते हैं आप? ये आवाज तो is reminding me of some movie that might have shown कि कैसे हम लोग एलियन से कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे थे या वो कैसे हमसे कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे थे, और इन सबके पीछे का जो बैकग्राउंड है वो है द radio waves. आइए समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर radio waves क्यों एमिट हो रही होंगी, क्या एलियन या इंटेलिजेंट लाइफ उसको कर रही है या फिर कुछ और माजरा है। आइए समझने की कोशिश करते हैं। आप सभी का स्वागत है इस सेशन में। खैर, एक्सपेरिमेंट किया जा रहा था और इजराइल बेस्ड एक बिलियनियर हैं जो चाहते थे कि मैं सारे radio waves जो रिसीव हो रहे हैं उसको क्लब करके एक एआई एल्गोरिथम run करूँ और फिर डिसाइफर करूँ कि कौन अलग सा वेव ऐसा दिख रहा है जो कि इंटेलिजेंट लाइफ को दिखाता है। तो एक एआई एल्गोरिथम run किया गया और देखा गया कि 820 स्टार सिस्टम से रेडियो सिग्नल रिसीव हो रहे थे और क्लब करके निकाला गया, तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हाथ लगी है। उस अचीवमेंट को अगर आप समझने की कोशिश करेंगे शायद अब तो साफ लग रहा है कि there are numerous examples of extraterrestrial radio signals that scientists have detected. These are important as radio signals have often been prioritized by scientists as one of the most prominent aspects of SETI, that is the search for extraterrestrial intelligence. और इसी दौरान जब हम ढूंढ रहे थे और एआई चूँकि चीजों को अच्छे से प्रोसेस कर रहा था, यहाँ पे खुशी की लहर आपको नजर आ सकती है क्योंकि कहा गया कि कुछ सिग्नल्स लगभग अलग से दिखे। There were 8 promising signals that hadn't been detected before, जिनको पहले कभी डिटेक्ट नहीं किया गया था, ऐसे 8 अलग से सिग्नल मिले हैं। These signals all come from 5 different stars, each within 30 to 90 light years from Earth. One of these stars is HIP 62207, जो कि बिल्कुल हमारे जी टाइप स्टार, जो कि सन है हमारा, बिल्कुल उसकी तरह है। तो कहीं ना कहीं ये बात वापस से लाइमलाइट में आ चुकी है कि क्या बाहर भी एक इंटेलिजेंस लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है, किसी और गैलेक्सी में हो, किसी और जगह पे हो, पर क्या एग्जिस्ट कर सकती है। इसको पता लगाने का तरीका यही था कि क्या वो कम्युनिकेट करना हमसे चाह रहे हैं। तो एआई एल्गोरिथम ने अभी कुछ तो हमें प्रोबेबिलिटी दिखाई है कि कुछ 8 ऐसे प्रॉमिसिंग सिग्नल्स मिले हैं रेडियो वेव के जो लगता है बाकी से अलग है और इनको पहले कभी नहीं नोटिस किया गया है। खैर, हम आपको यह बताना चाहेंगे कि जब आप radio waves की बात करते हैं तो ये बहुत तरीके से एमिट होती है।
आपके सामने एक दिख रहा होगा, एक गैस का आपको लगभग गुब्बारा दिख रहा होगा। ये कहां से निकल रहा है आप सोचिएगा, ये आंखों को नहीं दिखती। रेडियो टेलीस्कोप्स हमारे होते हैं जो रेडियो वेव को पढ़ सकते हैं। उन्होंने देखा कि the black hole at the heart of the galaxy has been emanating और थ्रोइंग आउट द गैसेस, जो कि हमें देखने को मिल सकता है only through the radio spectrum and the radio telescope. खैर, आपको यह भी बता देना चाहिए कि radio waves हमारे पूरे कॉस्मोस में रिलीज होती रहती है। एक ब्लैक होल बने तो रेडियो वेव, अगर आपका एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई कोई है तो रेडियो वेव, अगर आपका लगता है स्पेस एक्सप्लोजन हो रहा है तो रेडियो वेव, अगर लगे कि the astronomers they are trying to find the radio waves to understand how stars form in the other galaxies, the star formation, the explosion etcetera, everything has some sort of radio wave associated with it. और वो रेडियो वेव चलती रहती हैं, चलती रहती हैं, एक जगह पहुंचती है जहां उसको रिसीव किया जा सकता है और समझा जा सकता है कि वो कब से चल के आ रही है। तो पूरे कॉस्मोस में बहुत सारे इवेंट्स हो सकते हैं जहां से हमें radio waves मिल रही होंगी। खैर, आप radio waves के बारे में थोड़ा सा जान लें, क्योंकि यूपीएससी आपको ये तो नहीं पूछेगा एलियन मिला नहीं मिला, पर वो रेडियो वेव्स जरूर पूछ लेगा। अगर आप इस पूरे स्पेक्ट्रम को देखें, और उम्मीद है आपको ठीक से दिख रहा होगा, तो आप देख सकते हैं ये रेडियो वेव्स वाला पोर्शन है जिसका वेवलेंथ देखिए कितना बड़ा है। और जैसे जैसे मैं स्पेक्ट्रम में आगे जा रहा हूं, देखिएगा वेवलेंथ आपकी कम होती जा रही है, फ्रीक्वेंसी बढ़ती जा रही है, और एक समय ऐसा आता है जो गामा वेव्स वाले फ्रीक्वेंसी में है कि भयानक फ्रीक्वेंसी है। इस वेवलेंथ से कोई चलते हुए आ रहा है और यहां पे वेवलेंथ कम होती जा रही है, मतलब मेरा रेडियो वेव से माइक्रोवेव, फिर इंफ्रारेड, फिर अल्ट्रावायलेट, फिर एक्सरे और फिर गामा रे, और आपको जो रेडिएशन दिख सकता है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आपको दिख सकती है, वो हमारी लाइट करती है इस विजिबल लाइट के स्पेक्ट्रम में, जो मेरे इंफ्रारेड और अल्ट्रावायलेट के बीच का पार्ट है। हमें ये सब कुछ नहीं दिखेगा, हमें बस इतना दिखेगा जो विजिबल लाइट के पार्ट में, इतना सब स्पेक्ट्रम है विजिबल लाइट का। पर अगर आप यहां देखें तो अच्छा खासा यहां पे वेवलेंथ ये बनाते हैं, और ये radio waves लगातार आपके हर चीज, हर कॉस्मोस से रिलीज हो रहे हैं, भले कोई भी इवेंट हो रहा हो। ये हमारे तक आते जरूर है, पर हम इसको महसूस नहीं कर सकते, हम इसको देख नहीं सकते, पर देखने के लिए हमने अपने इंस्ट्रूमेंट तैयार कर रखे हैं। खैर, आपको थोड़ा सा इनके बारे में जरूर बताना चाहिए। These radio waves are form of radiation known as the electromagnetic waves. ये आपका वैक्यूम में भी चलती हैं, आपको ये क्लियर होना चाहिए। They can travel for a long distance and they can penetrate through materials and they can even pass through vacuum. They can not be felt and they are invisible. They travel at the speed of light in vacuum. When they travel through the materials, the speed differs depending upon the object's permeability and permittivity. The wavelength range इनका देखिएगा is from thousands of meters to 30 centimeter इनका वेवलेंथ हो सकता है, मतलब thousands of meters तक भी ट्रेवल एक वेव बना सकती है या 30 सेंटीमीटर तक हो सकता है। These correspond to a frequency of 3 hertz to 10 to the power 9 hertz. और आपको यह भी बता दें, wavelength is indirectly proportional to frequency.
More the wavelength is less the frequency. और आपको यह भी बता दें कि अगर बहुत ज्यादा वेवलेंथ है तो एनर्जी कम है, अगर फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है तो एनर्जी बहुत ज्यादा है। सन को देख लीजिए, the hotter it is the more frequency and more the energy. Radio waves are emitted naturally by lightning astronomical object, जैसा कि अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे। दे एक्सपीरियंस रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, इसमें सब होता है। तो कभी वो यूपीएससी में आपको फंसाए कि they do not face refraction, बोलेगा नहीं करता है। हमारे आयनोस्फीयर में भी तो हम यही कर रहे हैं, हम रेडियो सिग्नल भेजते हैं, हमारे आयनोस्फीयर में टकरा के वापस हम तक आता है, तभी टेलीकम्युनिकेशन हम बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं। So this all is happening with the help of radio waves only. और हम आपको अभी की खबर बता दें, अभी की खबर में समझने की कोशिश करिएगा, एक प्लैनेट है जिसका नाम हम आपको देना चाहते हैं, उसका नाम है you have got your Y Z SETI B. Y Z SETI आप देख सकते हैं, ये स्टार आपको दिख रहा होगा और इसका बी एक प्लैनेट है। हम लोग अपने एक्सोप्लैनेट की सर्च में हमने ढूंढा कि एक स्टार है जो बिल्कुल हमें लगता है कि सन जैसा हो सकता है और एक सेती बी उसका प्लैनेट है, एक्सोप्लैनेट है। यहां से हमें लगातार radio waves मिल रही थी, लगातार radio waves मिल रही थी और ये बहुत दूर भी नहीं है हमसे, ये हमसे मात्र 12 लाइट ईयर अवे है। मतलब लाइट यहां से हम तक आने में 12 साल ले सकती है। अब ये बार बार हमें रेडियो वेव भेज रहा है, तो हम लोग ने देखने की कोशिश किया कि आखिर यहां पे है क्या। वैसे नीचे आप कमेंट करके बताइएगा कि आपने कभी गोल्डी लॉक्स जोन के बारे में सुना है? अगर सुना है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा कि गोल्डी लॉक्स जोन क्या होते हैं और क्या मार्स हमारा गोल्डी लॉक्स जोन में है। ये इंडिया तो सॉरी अर्थ तो अपना है, पर क्या अपना मार्स है कि नहीं है ये आपको बताना है। खैर यहां से जब ये आ रहा था तो हमें radio waves काफी मिलने लगी। हम लोगों ने सोचा कि क्या हो रहा है सर, क्या वहां alien life है? हमने पता किया, पता चला इस प्लैनेट और इस सन के बीच का जो स्पेस है वो बहुत कम है, इसीलिए यहां की मैग्नेटिक फील्ड्स आपस में टकरा रही हैं और जो जनरेट हो रहा है वो radio waves हो रही हैं और वही आपको रिसीव हो रही हैं। तो शायद हमें अभी alien life के बारे में पता चल सकता है, पर अभी ये तो कंफर्म हो गया कि ऐसे हमें बहुत सारे radio waves मिल सकती हैं जो हमें बहका सकती हैं। But yes, one of the proof of alien life could be you receiving some radio waves which is way different from whatever we are receiving from here. आज के लिए बस इतना ही, और आपको बता दें कि ऐसे और सेशंस होते रहेंगे। आप नीचे सब्सक्राइब ज्वाइन हमें कर सकते हैं और हमारे चैनल को भी देखते रहें, बहुत सारे अपडेट यहाँ पे आपको आते रहेंगे। तो एक बेहतरीन ऑफर भी चल रहा है जिसमें आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। हम आपको बता दें कि अगर आप हमारे साथ अभी जुड़ जाएंगे 50% ऑफ है। आप तो पहले टेलीग्राम चैनल हमारे साथ जुड़ सकते हैं, और आपको हम ये भी बता दें कि 50% ऑफ है जो आपने कभी सुना नहीं होगा सीएमसी कोड पे। My code is CMC. You take in any subscription, you want to join me, take in the subscription 12 months, 24 months, and you get 50% off अभी चल रहा है। ये आपकी अफोर्डेबिलिटी के लिए बढ़िया है, अगर आपको लेना चाहते हैं तो अभी ले सकते हैं। That's a good offer that has come about. Plus अगर आप लेते हैं, अगर आप प्रीलिम्स निकाल लें, मेंस हम पे रहेगा, हम आपका मेंस का तैयारी कराएंगे, मेंस निकाल लें, इंटरव्यू का तैयारी, और बाकी में अगर आपने इंटरव्यू भी हो गया आपका पूरा final, we pay you back whatever you have given to us. This is our surety to you.
एंड प्लस बैच हमारा 20 अप्रैल से लक्ष्य चालू हो रहा है हिंदी वाला, और ये है हमारा इंग्लिश का ऑलरेडी चालू है, आप अभी भी जुड़ सकते हैं। याद रखिएगा C M C is my code and you can put in to get into any such subscription. पूरा पैसा एक बार नहीं देना होता, आप ईएमआई बना के भी दे सकते हैं। तो अगर जुड़ना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इस टेलीग्राम चैनल को, चंद्रमौली एस आई आर ये ग्रुप है, और आपको डिटेल्स हम यहाँ पे देते रहेंगे। और जुड़ना है हमारे साथ तो सीएमसी कोड याद रखिएगा, you can take any subscription and let me know about it. Thank you so much, take care, जय हिंद।